प्रणाम। मैं आज आप लोगों से जल के विषय में कुछ बात करना आया हूँ। बोलते हैं ना कि जल के बिना जीवन अधूरा है। हमारे जीवन में जल का कितना महत्वपूर्ण स्थान है। अगर जल ना हो तो क्या हो, जीवन भी ना रहे। इसलिए मैंने सोचा कि जल के विषय में आज हम कुछ बात करें। जल बहुत सेंसिटिव चीज़ है, इतनी तरंगों को पकड़ता है ना कि हम सोच भी नहीं सकते हैं। किसी लोटे में, किसी कटोरी में अगर हम जल लेते हैं, शुभ संकल्प करते हैं, हम शुभ भावना करते हैं, तो जल के भीतर उसका असर होता है। पॉजिटिव हम सोचते हैं तो पॉजिटिविटी आती है, नेगेटिव सोचते हैं तो नेगेटिविटी आती है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना सेंसिटिव है। और हम उस जल को अगर हम हल्के में लेवे और ऐसे ही यूज एंड थ्रू पिया न वैसे सोचेंगे ना, तो वो लाभ नहीं ले पाते जितना हम लाभ, हमें लाभ लेना चाहिए। हमारे घर में जो भी घड़े में जल हो, वो जल पॉजिटिविटी से भरा होना चाहिए। जब कोई भी व्यक्ति उस जल को पिए तो उसे अच्छा लगना चाहिए, उसमें अच्छी प्राण ऊर्जा होनी चाहिए, ताकि वो हमारे शरीर के भीतर जाए और विचारों को शुद्ध करे। शरीर के भीतर जाने के बाद हमारे जीवन में दिव्यता आए, परिवर्तन आए। इस देश के ज्ञानियों ने जल के ऊपर बहुत काम किया है। हजारों वर्षों पुरानी परंपराएं हैं इस देश में, कैसी देखने को मिलती है। अगर हम मंदिरों की बात करते हैं तो हर मंदिर में हमारे ज्ञानियों ने पहले ये चीज़ करवाई और आज भी चालू है। लेकिन इसके पीछे का बहुत ही गजब का साइंस है। कितनी सूक्ष्मता से बातों का ध्यान रखा। हाँ, आज के समय में आज का विज्ञान भी इस चीज़ को मानने लग गया, प्रूव कर दिया है कि अगर आप जल को, को देखोगे, अच्छे से प्यार से निहारोगे, पॉजिटिविटी सोचोगे तो जल के अंदर अच्छा असर होता है, वही असर होता है। नेगेटिव सोचोगे तो नेगेटिव असर होता है। तो एक सोचने वाली बात है। जब मंदिर में, उपासना स्थान पर, पूजा स्थान पर, सामूहिक तौर पे या जब भी कुछ करते हैं तो एक लोटे में जल लेते हैं और उस जल, उस लोटे में जल लेके उसमें फूल या गंगा जल जो भी चीज़ें डाली जाती है और शुभ संकल्प करते हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामय, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। कितनी अच्छी शुभ भावना, शुभ संकल्प। ईश्वर को याद करते हैं, स्मरण करते हैं, उस शक्ति को याद करते हैं, उत्तम से उत्तम जो पावर हम उसको याद करते हैं और हम प्रार्थना करते हैं और हम उस जल को प्रसाद के रूप में हम ग्रहण करते हैं। क्यों? दो बूंद चार बूंद जल के लिए हम लाइन में लगते हैं, क्योंकि उस जल में दिव्यता है। हमारे भीतर उस वो जल जा, जाए तो हमारे भीतर परिवर्तन करे, हमारे भीतर विकृतियों को शांत करे, हमारे भीतर अनबैलेंस जो होता है मानसिक शारीरिक जो भी क्षोभ होते हैं उसको बैलेंस में लाए। इसीलिए ये परंपरा बनी हुई है इस देश में। सूक्ष्म विषय है, आचरण करने जैसा विषय है। जो माता बहनें ये जो मेरा वीडियो देख रहे हैं, कहते हैं ना कि हमारा बच्चा कहना नहीं मानता है, बहुत ज़्यादा चंचल है, पढ़ाई नहीं करता है ठीक से, हाइपर है, जब भी पानी मांगे आप शुभ संकल्प करके दे, बच्चे का बौद्धिक विकास हो, बच्चे की जो अति चंचलता है वो थोड़ी नॉर्मल रहे, हमारे बच्चे में दिव्यता आए, अच्छा सा ब्रेन का विकास हो, ऐसा आप शुभ संकल्प करके देखें। आप कुछ ही दिनों में देखोगे कि जो रोज आप लड़ लड़ के जो बातें नहीं सुन रहा था वो बात नॉर्मल आप वो सुनने लग जाएगा। ये बहुत छोटी चीज़ लेकिन कितना अच्छा काम करती है, आप करके देखें। और हमारे घर में जो भी जल है घड़े में रखते हैं या जिसमें भी रखते हैं, तो मैं देखता हूँ कि वो अच्छी पॉजिटिविटी से भरा होने की अपेक्षा कई लोगों के यहाँ बहुत नेगेटिविटी होती है। लेकिन नेगेटिविटी वाला जल ना रखें, उसको पॉजिटिविटी से भर के रखें। उसके लिए क्या करना होगा, जब आप सुबह में उठते हैं ना, स्नान वगैरह करने के बाद जो भी आप पूजा पाठ करते हैं तो आप घड़े को भी एक तिलक कर दिया करें या एक आध दिया रख दिया करें। हाँ, दक्षिण भारत या मैंने कई ऐसे राज्य देखे, दक्षिण भारत तरफ या कई ऐसी जगहें देखी जहाँ पे ये चीज़ होता है, दिया रखते हैं, तिलक करते हैं मटके को और शुभ संकल्प करते हैं कि हमारे घर में आरोग्यता बनी रहे, शांति बनी रहे। तो कितनी अच्छी बात है। है ये एक छोटी सी चीज़, लेकिन आपके घर परिवार में बहुत अच्छा बदलाव कर सकती है। इसलिए ये छोटा सा प्रयोग आप ज़रूर करें, औरों को भी बताएं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सब लोगों को लाभ मिले। और भी बहुत सारी बातें हैं। बहुत से लोग जल को प्लास्टिक के डिब्बों में भर भर के रखते हैं, वो भी अच्छी बात नहीं है, क्योंकि जो उसकी जो ओरा है वो अच्छी नहीं होती है, नेगेटिव रहती है। ज़्यादातर देव स्थानों में तांबे के पात्र में ही क्यों जल रखते हैं, उसके पीछे का भी काफ़ी गहन विज्ञान है। इसलिए आप जो अपने घर में जो भी मटका है, वैसे मेरे हिसाब से तो मिट्टी का अच्छा रहता है, तांबे का भी घड़ा अच्छा रहता है, जिसके लिए जो सूटेबल रहे, लेकिन उत्तम पात्रों का चयन होना चाहिए ताकि हम जो पानी पीते हैं वो अच्छी पॉजिटिविटी से भरा रहे। फिर दूसरी बात ये भी है कि हम जो पानी पी रहे हैं वो शुद्ध कैसे रहे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कि यही पानी व्यक्ति को बीमार भी करता है। कैसे बीमार करेगा? क्योंकि कोई कोई पानी जो है वो बहुत भारी होता है। आजकल क्या है, पानी में बहुत फ्लोराइड होता है या कई सारी चीज़ें होते हैं, होती है, या मान लो कोई वायरस हो, बैक्टीरिया हो, तो इन चीज़ों के ऊपर भी गौर करना बहुत ज़रूरी है। तो आप लोगों ने कई बार देखा होगा ना कि मंदिर में जो लोटा होता है, लोटे में जो जल होता है, उसके अंदर है ना तुलसी दल होते हैं, तुलसा जी के पत्ते होते हैं। क्या रीजन है? आप सब लोगों को अभी तो पता होने लग गया है कि तुलसी जो है वो बहुत अच्छी चीज़ है।
प्राण ऊर्जा को बढ़ाती है, याद शक्ति को बढ़ाती है। कैंसर जैसे विषैले कणों को भी वो नॉर्मल रखने की ताकत रखती है। तो आप अपने घड़े में आप तुलसा जी के कुछ पत्ते भी डाल सकते हैं, तुलसा जी डाल सकते हैं। और अगर तुलसा जी का अभाव हो तो आप तुलसी का अर्क भी डाल सकते हैं। हमने काफ़ी खेतों में तुलसी का अर्क लगा रखा, ये तुलसी के पौधे लगा रखे जो हम अर्क बनाते हैं। आप और जो भी आपके आसपास अगर तुलसी का अर्क मिलता है तो एक घड़े में कुछ मात्रा में आप तुलसी का अर्क भी डाल सकते हैं, ताकि आपका जल अच्छी प्राणवान एनर्जी से भरा रहे और जो भी पिए उसको अच्छा लगे, उसका स्वास्थ्य में बहुत अच्छा बदलाव आए। और अगर पानी ज़्यादा भारी है तो ज़रूर उसे उबालें। उबाल के जब सफ़ेद सफ़ेद जो क्षार होता है, कण होते हैं, वो नीचे बैठ जाए, छान के अच्छे से अलग कर लीजिए। अगर गंगा जल की व्यवस्था हो तो थोड़ा गंगा जल भी डाल दिया करें। पानी को साफ करने के लिए आप फिटकरी भी घुमा सकते हैं, उससे पानी के जो पानी में जो ऊपर जो रहता है बारीक कण, वो नीचे बैठ जाते हैं, पानी शुद्ध होता है, साफ होता है। जो छोटी दूधी होती है जिसको नागार्जुनी भी कहते हैं, आप उसको भी डाल सकते हैं। मैंने कई बार देखा कि एक कटोरी में मठ मेला पानी लो और केवल उसको तोड़ के खाली पानी को टच करो तो जुम दे के पानी साफ होता है, चमत्कारिक रूप से पानी साफ होता है। इसके लिए बहुत सारे पानी शुद्ध करने के तरीके हैं, कभी मैं प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। बस आज इतना ही। आप सब लोगों को मेरा प्रणाम। ओम ओम ओम।